बिहार में आरजेडी सुप्रीमो lalu yadav के बेटों के बीच विरासत की लड़ाई तेज होती जा रही है। सत्ता के शीर्ष पर जाने के लिए तेजस्वी और तेज प्रताप दोनों एक दूसरे के खिलाफ जमकर हुंकार भर रहे हैं। तेज प्रताप जहां बगावती सुर अपनाते नजर आ रहे हैं, तो वहीं तेजस्वी राष्ट्रीय जनता दल की विरासत खुद के पास रखने के लिए अपनी ताकत का एहसास करवा रहे हैं। विधानसभा उपचुनाव को लेकर भी दोनों के बीच तकरार देखने को मिल रही है। बिहार में विधानसभा उपचुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज हो गई हैं। जहां एक तरफ सत्तारूढ़ एनडीए और विपक्षी पार्टी आमने सामने हैं, तो वहीं दूसरी तरफ तारापुर विधानसभा सीट पर लालू के लाल ही एक दूसरे को आंख दिखा रहे हैं। दरअसल दो दिन पहले जहां तेज प्रताप के समर्थन से Sanjay Kumar ने निर्दलीय के तौर पर अपना नामांकन किया था, तो वहीं दो दिन के अंदर ही तेजस्वी ने बड़ी चाल चल दी। तेजस्वी ने Sanjay Kumar को अपने आवास पर बुलाया और उनसे मुलाकात की, जिसके बाद उन्होंने अपना नामांकन वापस लेने का ऐलान कर दिया और आरजेडी में भी शामिल हो गए। वहीं अब तेजस्वी के इस फैसले के बाद तेज प्रताप भड़क गए हैं और उन्होंने संजय यादव पर जमकर निशाना साधा। तारापुर सीट से नामांकन वापस लेने के Sanjay Kumar के फैसले पर Tej Pratap Yadav ने ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी और कहा कि उनका इस मामले से कुछ लेना देना नहीं है। जनता के लिए Sanjay Kumar ने अपनी उम्मीदवारी वापस ली। आरजेडी ना मैंने कुछ कहा ना लिखा और इसमें मेरा क्या रोल था या है। हरियाणवी स्क्रिप्ट राइटर तुम यह फालतू सी ग्रेड कहानी कहीं और लिखना, बिहारी सब समझते हैं। वहीं तेज प्रताप के इस गुस्से के बाद Sanjay Kumar ने कहा कि बिहार में आरजेडी सरकार बनानी है, इसलिए मैंने फैसला किया है और आरजेडी परिवार को मजबूत बनाने के लिए मैं अपना नामांकन वापस लूंगा। अब मेरा मकसद है तारापुर से आरजेडी उम्मीदवार को जिताना। अब भले ही तारापुर से Sanjay Kumar ने पार्टी को मजबूत करने की बात कही हो, लेकिन तेजस्वी और तेज प्रताप के तल्ख तेवर से नहीं लगता है कि ये तकरार इतनी जल्दी खत्म होने वाली है। db live ki report.